तो यह आपकी श्रीर की कई बिमारियों को खतम करता है लेकिन हम लोगों के घर में गुड़ तो है लेकिन गुड़ को खाने का सही डंग नहीं मालूम कुछ लोग गुड़ को चाय में या दूद में डाल कर पीते हैं लेकिन आपको हम बता दें कि गुड को कभी में दूद में नहीं डालना चाहिए अगर आप गुड को दूद में डालकर दूद को उबालते हैं तो आप गुड और दूद दोनों की गुनवत्ता खतम कर रहे हैं गुड को लेने का सबसे सही तरीका है या तो आप इसे खाने के बाद लें बिना किसी चीज के साथ खाना खाने के बाद आप थोड़ा सा गुड़ खाएं या आप सुबह उठते ही खाली पेट गुड़ खाएं और उपर से गरम पानी का एक गिलास पिएं ये दो तरीके हैं जिससे आप गुड ले सकते हैं अगर आप सुबै उठकर खाली पेट गुड का सेवन करेंगे उपर से गरम पानी पीएंगे तो इससे जो आपको फाइदे होंगे आप जानकर हैरान हो जाएंगे चलिए थोड़ा फाइदों के बारे में जान लेती हैं दोस्तो अगर आपको कफ की प्रॉबलम है कफ यानि की बलगम आपके श्रीर में अगर कफ बढ़ा हुआ है आपको सर्दी, खांसी, जुकाम है अस्थमा की प्रॉबलम है लंग से समंदित कोई प्रॉबलम जैसे टीबी या निमोनिया है आपके लिए गुड़ सबसे अच्छा है कुछ लोगों को लंबे समय से कफ की प्रॉबलम रहती है तो ऐसे में गुड़ का सेवन आपके लिए अच्छा है क्यूं अच्छा है? क्यूंकि गुड में phosforis काफी मातरा में है हमारे शरीर में जब भी कभी बल्गम बढ़ती है, कफ बढ़ता है उस समय हमारे शरीर में phosforis की कमी हो जाती है phosphorus एक chemical है, इस chemical की कमी से ही हमें कफ होता है इसलिए अगर आप सुबह उठकर खाली पेट गुड़ खाते हैं, उपर से गरम पानी पीते हैं, तो इससे आपका पुराना से पुराना कफ सही हो सकता है, चाहे वो 10 साल पुराना कफ हो, आप गुड़ के जरिये इसे खतम कर सकते हैं, दूसरा है ये खाना पचाने में मदद की सफाई होती है, और आपका शुरीर आटोमेटिकली स्वस रहना शुरू हो जाता है, अगर आपके बाल जड़ते हैं, तो ये आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा, बाल जड़ने के केस में आपको बाहर से कुछ नहीं लगाना, क्योंकि बाल क्या हैं, बालों की जड़े करेंगे, तो आपके जड़ते हुए बाल एक महीने में बंद हो जाएंगे, और आपके बाल लंबे होने भी शुरू हो जाएंगे, अगर आपके बाल सफेद हो रहे हैं, तो वो काले होने लगेंगे, अगर आपके श्रीर में खून की कमी हैं, तो आपके लिए गुड़ और important है जितना किसी गाड़ी के लिए petrol अगर किसी गाड़ी में petrol खतम हो जाए तो वो गाड़ी चलना बंद हो जाती है ठीक उसी तरह से अगर हमारे श्रीर में खून की कमी आ जाए या खून कम हो जाए तो इससे हमारे श्रीर की गाड़ी भी रुक सकती है, यानि हमारी मौत भी हो सकती है, तो आप इस बात को नजर अदाज ना करें, अगर आपके श्रीर में खून की कमी है, तो इससे लो बीपी होना, चेहरे पर दाग दब्बे या जुर्या होना, कमजोरी रहना, बालों का जड़ना, ये सारी प्रॉब्लम्स भी चीज़ों से आराम मिलेगा, हाई बलेट प्रैशर के के समझाते है, जो लोग सुबे उठकर गूढ और गरम पानी का सेवन करते हैं, वो पुराना से पुराना हाई बलेट प्रैशर सही कर सकते है, हाई बलेट प्रैशर दोस्तों बहुत बड़ी बिमारी है, लेकिन हम तो इसे चोटी बिमारी समझते हैं क्योंकि डॉक्टर हमें इस बिमारी के लिए चोटी सी दवाई देता है और उस चोटी सी गोली को खाकर हमें लगता है कि यह high BP तो normal है दोस्तों high BP को hypertension या silent killer भी कहा जाता है silent killer मतलब यह आपको मार सकता है अगर आपका high BP है तो आपको heart attack आ हो सकती है brain की nerves burst हो सकती है जिससे आपको brain stroke आ सकता है लकवा paralysis हो सकता है तो आप high BP को नजर अदाज ना करें high blood pressure कितना भी पुराना हो सुबह खाली पेट थोड़ा सा गुड़ खाकर 2-3 गिलास गुंगुने पानी के पीजिए ऐसा करने से 1-2 महीने में पुराना से पुरान high blood pressure normal पे आ जाता है यह बहुत ही बढ़िया नुसका है high blood pressure के case में तो दोस्तो आज की वीडियो में हमने जाना कि कैसे हम सूर्य की रोशनी के जरिये अपने hormonal imbalance को सही कर सकते हैं diabetes को thyroid को कैसे सही कर सकते हैं और दूसरा हमने जाना good और गरम पानी के सेवन से कैसे हम धेरो बि TV में advertisements मिलती हैं हमें उन पर ही विश्वास करना पड़ता है अच्छी information देने वाले लोग बहुत कम हैं क्योंकि अगर आपके पास अच्छी information आ गई फिर तो आप बिलकुल स्वस्त रहना शुरू हो जाएंगे और अगर आप स्वस्त रहेंगे तो doctors का hospitals का का काम कैसे चलेग लेकिन दोस्तों ये बिमारियां खतम करना कितना असान है आज आप समझी चुके हैं आज की वीडियो में इतना ही